Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे gds Bpm का जो लेवल वन का सैलरी होता है वो कितना होता है। कल हमने बताया कि ए Bpm का लेवल वन और लेवल टू का सैलरी कितना होता है, ठीक है, कैसे कैसे इंक्रीमेंट होता है इसके बारे में बताएंगे बताए थे। लेकिन इस वीडियो में हम बताएंगे कि जीडीएस का लेवल वन का सैलरी कितना होता है। तो ये है April month का सैलरी और हम इसको एक एक करके डिस्कशन कर लेते हैं कि इसका एक्चुअल में सैलरी कैसे कैलकुलेट हुआ है और कितना है, ठीक है। हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेते हैं ताकि आपको सब कुछ मालूम चलता रहे। ओके, हमारा GDS Bpm Bpm का सैलरी है जो कि स्केल वन एलेवन है, मतलब कि लेवल वन का बीपीएम है और वो ग्यारह साल तक जॉब कर चुका है इस फील्ड में। तो यहाँ पे देखिए उसका बेसिक सैलरी कितना हो गया, सोलह हज़ार एक सौ नब्बे रुपया, ठीक है। जबकि स्टार्टिंग उसका सैलरी कितना होता है, बारह हज़ार ही होता है बीपीएम का। तो ये बहुत दिन से जॉब कर रहा है, लगभग ग्यारह साल से, तो इनका बेसिक सैलरी बहुत बढ़ गया, ठीक है, क्योंकि एनुअल इंक्रीमेंट होता है हर साल। तो यहाँ पे सोलह हज़ार एक सौ नब्बे रुपया हो गया है। और यहाँ पे देखिए इनका डियरनेस अलाउंस छः हज़ार आठ सौ रुपया है, यानी अड़सठ सौ रुपया इनका डियरनेस अलाउंस है। Office maintenance allowance five hundred rupees है। और डीए एरियर है जो कि जनवरी से लेकर मार्च तक देना था, तो इनको एरियर दिया गया है उन्नीस सौ चौवालीस रुपया, ठीक है, one thousand nine hundred forty four rupees इनको डीए एरियर दिया गया, जो कि डीए का ही डीए जनवरी से जुड़ना था लेकिन नहीं दिया गया था, इसीलिए एरियर इनको ऐड करके दिया गया। टोटल इनका सैलरी हो गया तेईस हज़ार चार सौ नब्बे रुपया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए S D S D B S में तीन सौ रुपया कटा, एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल एजेंट के लिए टेन रुपीज़ कटा, टैक्स एक सौ बीस एक सौ तीस रुपया कटा और यूनियन के लिए ट्वेंटी रुपीज़ कटा। कोई कोई यूनियन टेन रुपीज़ लेता है, कोई यूनियन ट्वेंटी रुपीज़ लेता है, ठीक है। वो अलग अलग यूनियन में अलग अलग प्राइस लेता है। यूनियन का काम होता है कि आपको एक्स्ट्रा सपोर्ट देना, ठीक है। कभी आप प्रॉब्लम में फंसेंगे या फिर कोई दिक्कत है तो यूनियन आपको हेल्प कर देता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टोटल इनको मिल गया तेईस हज़ार तीस रुपया, ये सब कटिंग करके। ओके, अब दूसरे का देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये भी एक बीपीएम है जिसका दस साल हो गया और ये भी लेवल वन का है। इनका पंद्रह हज़ार सात सौ दस रुपया बेसिक सैलरी है, छः हज़ार पाँच सौ अंठानवे रुपया इनका डियरनेस अलाउंस है, डीए जिसको आप बोलते हैं। दो सौ पचास टका ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस है, किसी को दो सौ पचास रुपया मिलता है, किसी किसी को तीन सौ रुपया, सॉरी किसी किसी को फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलता है। वो आपको एप्लीकेशन करना रहता है कि दो सौ पचास से पाँच सौ रुपया बढ़ाना है, बेसिक तो आपको दो सौ पचास रुपया ही देना पड़ता है, लेकिन आपका ऑफिस का अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, बिजली है, सब कुछ है, तो आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं, ठीक है। जितना जल्दी करेंगे उतना अच्छा रहेगा। और इनको देखिए डी ए एरियर आठ सौ पचहत्तर रुपया मिल गया और ये एस डी बी एस में छः सौ रुपया कटवा रहा है और एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल में टेन रुपीज़ एक सौ दस रुपया टैक्स कटवा रहा है। तो टोटल इनको मिल गया कितना, इक्कीस हज़ार आठ सौ अठारह रुपया। एक्चुअल में इनको मिला है बाईस हज़ार पाँच सौ अंठावन रुपया, जो कि डिडक्शन करके इक्कीस हज़ार आठ सौ अठारह रुपया मिल गया, जो कि ये दस साल से जॉब कर रहा है। ये एक और Bpm है जिनका बेसिक सैलरी है चौदह हज़ार आठ सौ, ये स्केल वन एट है, यानी कि लेवल वन का Bpm है और आठ साल से जॉब कर रहा है, जिनका बेसिक सैलरी चौदह हज़ार आठ सौ है और डीए छः हज़ार दो सौ सोलह रुपया है, दो सौ पचास रुपया इनको अभी ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस मिल रहा है, सत्रह सौ छिहत्तर रुपया इनको डीए एरियर मिल मिल रहा है। ये डीए एरियर मतलब समझ रहे हो ना, जो डीए जनवरी से जुड़ना था वो अप्रैल में दिया है, यानी कि जनवरी से लेकर मार्च तक का एरियर दिया गया है, ठीक है, अप्रैल मंथ में। और एस डी बी एस में तीन सौ रुपया, दस रुपया एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल एजेंट के लिए एक सौ तीस रुपया टैक्स कट रहा है और बीस रुपया यूनियन में, ठीक है। इनको टोटल मिला है इक्कीस हज़ार दो सौ छियासठ रुपया, जबकि सब डिडक्शन होके बीस हज़ार आठ सौ छः रुपया हुआ। ये सब आपके फ़ायदे के लिए ही डिडक्शन हो रहा है, ठीक है। ये एस डी बी एस आपके उसमें प्राण कार्ड में जमा होता है, जब आप रिटायरमेंट करेंगे तो वहाँ पे आप निकाल सकते हैं। उसी तरह एक और Bpm है जो कि स्केल वन फाइव का है, मतलब लेवल वन का Bpm है जो कि पाँच साल जॉब कर चुका है। इनका तेरह हज़ार पाँच सौ तीस रुपया बेसिक सैलरी है, पाँच हज़ार छः सौ तिरासी रुपया डी एस अलाउंस है, पाँच सौ रुपया ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस है और एक हज़ार छः सौ छब्बीस रुपया ये है डी ए एरियर है और तीन सौ रुपया एस डी बी एस का कटा, fifty rupees E D G I S का कटा, ठीक है, टैक्स एक सौ तीस रुपया का। टोटल इनको मिल रहा था उन्नीस हज़ार सात सौ तेरह रुपया, जो कि डिडक्शन हो गए उन्नीस हज़ार दो सौ तैंतीस रुपया मिला है, ठीक है। उसी तरह एक और Bpm है जिसका स्केल वन थ्री है, यानी लेवल वन का Bpm है, तीन साल से जॉब कर रहा है, तो इनको बेसिक सैलरी बारह हज़ार सात सौ चालीस रुपया है, जो कि मेरा भी ऐसे ही बनेगा। और यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपया इनका डियरनेस अलाउंस है, ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस दो सौ पचास रुपया है इनको, लेकिन हमको पाँच सौ रुपया मिलता है। डी ए एरियर एक हज़ार पाँच सौ तीस रुपया जो कि हमको भी मिला है। और एस डी बी एस में थ्री हंड्रेड है, मेरा भी कट डिडक्शन होता है। ई डी जी आई एस में पचास रुपया कट रहा है, शायद मेरा बीस रुपया के तीस रुपया कट रहा है, टैक्स एक सौ तीस रुपया कट रहा है। तो टोटल इनको मिला अठारह हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपया।
लेकिन सब डिडक्शन होकर सत्रह हज़ार आठ सौ छः इकसठ रुपया बन रहा है। ये एक और Bpm है जो कि लेटेस्ट Bpm है, नया नया Bpm है। जब भी आप लोग ज्वाइन करेंगे नए वाले तो इस तरह से आपको सैलरी दिया जाएगा। जैसे बारह हज़ार इसका बेसिक टीआरसी है, मतलब बेसिक सैलरी है, और डियरनेस अलाउंस आपको पचास पाँच हज़ार चालीस रुपया मिलेगा, ठीक है। डियरनेस अलाउंस पाँच हज़ार चालीस रुपया मिलेगा। Office maintenance allowance five hundred five hundred rupees मिलेगा, जो कि स्टार्टिंग में नहीं मिलता है, थोड़ा दिन के बाद आप अप्लीकेशन करेंगे तो मिल जाता है। और डी ए एरियर एक हज़ार चार सौ चालीस रुपया मिला। ई डी जी आई इसमें फिफ्टी रुपीज़ लग रहा है, और एस डी बी एस इनका डिडक्शन नहीं हुआ क्योंकि इनका प्राण कार्ड वगैरह नहीं बना होगा, और टैक्स एक सौ तीस रुपया कटा। टोटल इनको सत्रह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपया बना, लेकिन डिडक्शन होके सत्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपया मिल रहा है, ठीक है। जब भी आप लोग ज्वाइन करेंगे तो इसी तरह आपका भी सैलरी रहेगा। ओके, एक और Bpm है जो वह स्केल वन वन का है, यानी लेवल वन का Bpm है, एक साल हुआ है, ठीक है, एक साल के अंडर ही चल रहा है। तो बारह हज़ार बेसिक है, पाँच हज़ार चालीस रुपया डियरनेस अलाउंस है, पाँच सौ ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस है, यही सब सब टोटल ऐसे बन गया सत्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपया। एक और Bpm है जिसका दो साल हो गया है, उसका बारह हज़ार तीन सौ साठ रुपया बेसिक सैलरी है, और पाँच हज़ार एक सौ इक्यावन रुपया डियरनेस अलाउंस है, और दो सौ पचास रुपया ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस है, जो कि आपका पाँच सौ भी हो सकता है, दो सौ पचास भी हो सकता है। जब आप एप्लीकेशन करेंगे तब इंक्रीमेंट होता है, ठीक है। एक हज़ार चार सौ बिरासी रुपया डी ए एरियर है जो कि जनवरी से लेकर मार्च तक दिया गया, ठीक है। और तीन सौ रुपया एस डी बी एस का है, पचास रुपया ई डी जी आई एस में कटा, ठीक है। जैसे मतलब extra departmental general insurance scheme होता है, उसी का नाम है ई डी जी आई एस, जो कि पचास रुपया आपका डिडक्शन हुआ है, वो आपके फ़ायदे के लिए ही हो रहा है। और एक सौ तीस रुपया टैक्स लग रहा है। टोटल मिला करके सत्रह हज़ार आठ सौ एक रुपया बनना चाहिए, लेकिन सत्रह हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपया बन रहा है क्योंकि कुछ डिडक्शन हुआ, ठीक है। उसी तरह ये भी Bpm तीन साल वाला, इस तरह से देखिए बहुत सारे हैं, सबको एक एक करके समझा दिए। कोई भी प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। ध्यान से आप देख लीजिए। ओके, आई होप आपको ये बात समझ आ गया होगा कहाँ कहाँ क्या चीज़ लगता है नहीं लगता है। आप लोग भी जब ज्वाइन करेंगे तो आपका बेसिक सैलरी बारह हज़ार रहेगा, डी ए बयालीस परसेंट दिया जाएगा, ठीक है। और एनुअल इंक्रीमेंट थ्री परसेंट होता है ईच ईयर, तो एक साल हो जाएगा ट्वेल्व मंथ, तब जा कर के आपका इंक्रीमेंट होगा। यानी आप लगभग अगर जून में ज्वाइन करेंगे तो अगले साल जून के बाद आपका इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। बारह हज़ार तीन सौ चार सौ आपका बेसिक हो जाएगा, फिर उसका डी ए निकलेगा। और प्राण कार्ड बनाना बहुत ज़रूरी होता है, इम्पोर्टेंट है।
कुछ भी प्रॉब्लम आता है क्वेश्चन करके पूछ सकते हो, ठीक है, कमेंट कर लीजिए। और टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो, मेरे इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, मेरे फेसबुक पेज पे जुड़ सकते हो, जहाँ भी आपको जुड़ना है। टेलीग्राम पे जुड़ना ज़रूरी है और इंस्टाग्राम पे जुड़ना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे प्राइवेटली आप बात कर सकते हो कोई भी प्रॉब्लम आता है तो, ठीक है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा, नमस्कार।